नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके और मेरे चैनल RPSC a2z पर। दोस्तों, अब मैं जो खबर आपको बताने जा रहा हूं वो रीट लेवल फर्स्ट के अभ्यर्थियों के लिए एक पॉजिटिव संकेत है और रीट लेवल प्रथम के 2018 के ऐसे अभ्यर्थी जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है और जो कुछ नंबरों से रह गए हैं, उनके लिए एक उम्मीद की किरण है। तो आप ये वीडियो अंत तक देखिए, हम इस बारे में डिटेल में बात करेंगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि रीट लेवल फर्स्ट में सात आठ हज़ार ऐसे चयनित शिक्षक थे जो कि दोबारा नौकरी लग चुके हैं, जो पहले से लगे हुए थे उनका दोबारा नंबर आ चुका है, तो उनको बाहर किया जा सकता है और ये नए अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी हो सकती है। आज के भास्कर अखबार में छपा है कि उन शिक्षकों ने खुद को बेरोज़गार बताकर बिना विभाग की अनुमति के Reet की परीक्षा दी है। उन्होंने खुद को बेरोज़गार बताया है जबकि वो बेरोज़गार नहीं है और अब उन पर कार्रवाई संभव है। और दोस्तों, अगर उन पर कार्रवाई होती है तो बड़ा उलटफेर होने की संभावना है और उन शिक्षकों को इस Reet से बाहर किया जाएगा, तभी 2018 के प्रथम लेवल के अभ्यर्थियों के साथ इंसाफ होगा। बेरोज़गार महासंघ ने अभ्यर्थियों की छंटनी कर मुकदमा करने की मांग की है और उन अभ्यर्थियों पर अनुशासनात्मक कार्रवाई हो सकती है। विशेष शिक्षक बेरोजगार शिक्षक संघ के अध्यक्ष कृष्ण कुमार मुंड ने बताया कि Reet 2016 में चयनित अभ्यर्थियों ने तथ्य छुपाकर आवेदन किया। आवेदन से पहले उन्होंने विभागीय परमिशन नहीं ली और वो एग्ज़ाम देकर दोबारा सेलेक्टेड हो गए। इससे कई बेरोजगार शिक्षकों का हक मारा गया है और अब उन पर धारा 420, धारा चार सौ सड़सठ, चार सौ अड़सठ, चार सौ इकहत्तर और 120 के तहत मामला दर्ज होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अब उनके ऊपर इंडियन पीनल कोड की इन धाराओं के तहत मामला दर्ज हो सकता है, उनके खिलाफ लीगल कार्रवाई हो सकती है। और दोस्तों, मैं तो पहले दिन से कह रहा हूं कि उनको बाहर किया जाना चाहिए और वो बाहर हो सकते हैं, लेकिन कई लोग ये बोल रहे थे कि ऐसा नहीं हो सकता। अब आप ये पढ़ सकते हैं कि उनके खिलाफ कानूनन रूप से कार्रवाई की जा सकती है, उनको बाहर किया जा सकता है, क्योंकि पुराने अभ्यर्थियों ने कानूनी प्रावधानों के खिलाफ काम किया है और उनके इस कदम से हज़ारों काबिल अभ्यर्थी परेशान हुए हैं। उनको बाहर किया जाता है तो सात आठ हज़ार नए अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा। उसके बाद में कट ऑफ भी कुछ नीचे आएगी और उसके बाद में वेटिंग में भी बहुत से लोगों का नंबर आएगा। इस कदम से हमारे प्रदेश के लगभग दस हज़ार अभ्यर्थियों की किस्मत खुल सकती है, उनको मौका मिल सकता है और उनके घरों में भी खुशियाँ आ सकती है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much for watching.